देश भर में नागरिक्ता कानून को लेकर हो रहे प्रदर्शनों को लेकर प्रधानमंत्री नरेन मोदी ने अपनी प्रतिक्रिया दी है प्यम मोदी ने एक के बादे कई ट्वीट कर देश में शान्ती की अपील की और किसी भी तरह के हिंसक प्रदर्शन न करने की अपील की उन्होंने ट्वीट कर कहा कि मैं अपने साथ ही भारतियों को सभी को आश्वस्त करना चाहता हूं कि CAB किसी भी धर्म के भारत के नागरिकों को प्रभावित नहीं करता किसी भारतिये को इस अधिनियम के बारे में चिंता करने की कोई बात नहीं है ये अधीनियम केवल उन लोगों के लिए है जिन्होंने सालों से उत्पीडन का स्तामना किया है इसके बाद पियम मोदी ने एक और ट्वीट किया और कहा कि CAA को लेकर हो रहे विरोध प्रजर्शन बहुत दुर्भाग्यपून है बहस, चर्चा, सहमती, असहमती लोगतंत्र का हिस्सा है लेकिन सार्जनिक संपत्ति को नुकसान पहुचाना गलत है पियम मोदी ने कहा कि ये वक्त शान्ती, एक्ता और भाईचारा बनाए रखने का है मैं सभी से अपील करता हूँ कि वो किसी भी तरह की अववा और जूट से बचे रहें प्रधारमंत्री ने कहा कि नागरिक्ता संशोधन एक्ट 2019 को संसत के दोनों सदनों ने बड़े बहुमत से पास किया है बड़ी संख्या में राजनीतिक दल और सांसुदों ने इसका समर्थन किया है ये कानून हमारे स्तद्यों पुरानी शांती, भाईचारा और करणा को दर्शाने वाला है दरसल केंद्र सरकार अभी हाल ही में नागरिक्ता संशोधन अधिनियम लेकर आई है इसमें हिंदू, सिख, बौथ, जैन, पारसी और इसाई समुदाय के लोग है जिनें एक से छे साल के भीतर भारत की नागरिक्ता दी जाएगी सरकार ने इसमें मुस्लिम समुदाय को शामिल नहीं किया है इसलिए जयातर विपक्षी दल इसे लेकर सवाल उठा रही है वहीं देश भर में जगा जगा इसको लेकर विरोत प्रदर्शन भी देखने को मिल रहा है लाटिया वाने देख हाद में पथर वार्स है यहीर दिल्ली चाम्यमिलिया कॉलिश एक लोग सिक्षत को द्वारा किसमिर्जयं चालाद मनाया जारे दो को हुआ है को हुआ है कर दो कर दो दो कर दो को लिए और सुछ। आप आप एको एको आप आईएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए कर दोत वाल हैं कर दो आगयों कर दंग छी कर दयान primarily कर दो